ऊपर में आप लोग देख रहे हो मेरा एसआईपी बुक हो गया है 50 lakh rupees per month and AUM है total 20 crore plus just within a 2.5 years. ये देखने वाली बात है। सो, काफ़ी सारे लोग मेरे ऊपर भरोसा कर रहे हैं और भरोसा करे तो क्यों ना करे, हमारे पास नॉलेज है, करेक्ट। सो, समझदार को इशारा काफ़ी है। इंडिया का ग्रोथ स्टोरी इंटैक्ट है, कोई प्रॉब्लम है नहीं, इंडिया की इकोनॉमी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, करेक्ट। आप लोग देखोगे तो पूरे इंडिया का एसआईपी बुक हो गया है अभी 21,000 crore plus. Every month 21,000 crore rupees market में आ रहा है, करेक्ट। और इंडस्ट्री का ऐसा अनुमान है कि दिसंबर 2024 तक ये एसआईपी बुक हो जाएगा 25,000 करोड़। सो समझ लीजिए मार्केट जब भी नीचे आएगा सपोर्ट मिल ही जाएगा और मार्केट वैसा ओवरऑल ऊपर ही जाने वाला है। सो, काफ़ी सारे लोग पैसा लगा रहे हैं, तो आप भी इस जर्नी में मौका मत गवाइए। और ऑलरेडी एसआईपी कर रहे हो, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो हमारे साथ उसको रिव्यू कीजिए, रिव्यू करवाइए। मेरा फाइनल टच लगेगा तो आपको फ़ायदा ज़रूर से होगा और आपको आपकी प्रोफाइल को देखते हुए जो भी सही होगा मैं उस तरह से आपको गाइड करने की कोशिश करूँगा। सो रिसेंटली ही स्टॉक लिस्ट हुआ है और वॉल्यूम्स तो काफ़ी बढ़िया है, कोई प्रॉब्लम है नहीं। एक बार बीएसई का चार्ट भी देख लेते हैं, या रिसेंटली ही स्टॉक लिस्ट हुआ है। सो गाइस चार्ट का स्ट्रक्चर ओके है। सो, बहुत बड़ा चार्ट तो नहीं है, बस इतना ही चार्ट है। 10 जुलाई को लिस्टिंग हुआ है, उसके बाद स्टॉक ऊपर की साइड्स में जा रहा है थोड़ा साइडवेज होके। सो, ये स्टॉक के अंदर मोमेंटम बना रहेगा, बट बायो डिप्स वाला ये चार्ट है और मुझे नहीं लगता है कि ये स्टॉक के अंदर बहुत ज़्यादा गिरावट हमें देखने को मिलेगी। सो, मैं थोड़ी अग्रेसिव एडवाइस ही आपको दे रहा हूँ, क्योंकि मैं ऐसा एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ कि 360 के नीचे ये स्टॉक जाना चाहिए, करेक्ट। अगर यहाँ से लोअर लेवल भी आता है तो वो बाइंग अपॉर्चुनिटी ही है। सो, हमें क्या करना चाहिए, 390 के आसपास यहाँ पर लेना है तो 10 परसेंट के आसपास का अलोकेशन ही आप ले सकते हो। बाकी का 40 परसेंट का अलोकेशन आपको लेना चाहिए समवेयर अराउंड 390 के आसपास, करेक्ट। और बाकी का और 50 परसेंट क्वान्टिटी आपको बाय करना चाहिए 370 से 380 के बीच में, 370 से 380 के बीच में। और फिर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर आपको एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना चाहिए, वो है 360 का। सो, मेरे हिसाब से बंसल वायर के अंदर बाय डिप्स अगर करना है तो आप ज़रूर से कर सकते हो। चार्ट का स्ट्रक्चर अच्छा है, कोई प्रॉब्लम है नहीं। इंडिकेटर के ऊपर भी एक बार देख लेते हैं कि इंडिकेटर हमें किस तरह से गाइड कर रहा है। तो डेली टाइम फ्रेम का चार्ट का स्ट्रक्चर आप लोग देखोगे तो बाय का सिग्नल देखो बहुत ही बढ़िया सा कंटिन्यूस है और आप लोग देखो कि 355 से ही बाय सिग्नल जनरेट किया हुआ था और वहाँ से आप लोग देखोगे तो क्या 16 परसेंट का गेन अभी भी चालू है। Just within a how many days देख लो guys, just within a six trading sessions only, right. So indicator भी काफ़ी अच्छे से हमें गाइड कर रहा है और मैं भी आपको वही बता रहा हूँ कि चार्ट का स्ट्रक्चर अच्छा है। मेरा व्यू और इंडिकेटर का व्यू ऑलमोस्ट सेम ही रहता है, बट इंडिकेटर क्या है, मशीन है और मैं ह्यूमन हूँ, तो ह्यूमन ज़्यादा अच्छे से सोचता है, राइट। मशीन के पास वो सोचने की ताकत नहीं है, इसको जितना डायरेक्शन दिया है, कमांड दिया है, वो उसके ऊपर ही काम करता है। सो, बनाने वाला भी मैं हूँ, इन्वेंटर ही मैं ही हूँ। सो, जिस तरह से बताया है, मशीन भी जिस तरह से बता रहा है, काम कीजिए, ज़रूर से आपको फ़ायदा होगा दोस्तों।